Hello friends, welcome to Woollen Art. Woollen Art में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस जो डिज़ाइन का वीडियो है चार दिन पहले ही अपलोड करा है। मुझसे हमारी सब्सक्राइबर प्यारी है जो मीना कुमारी जी है, उन्होंने मुझसे कि आप इस चोली के लिए कितने डबल क्रोशे का इस्तेमाल किया है, तो मैंने इसमें ट्वेंटी सेवन डबल क्रोशे का जो है इस्तेमाल करा है। फिर देखिए एक रो मैंने दो, एक ही चैन में दो बार डबल क्रोशिया लेकर जो है रो कंप्लीट करी है। फिर आप इसकी सेकंड चैन से जो आप इसका पैटर्न जो है बनाना स्टार्ट कर सकती हैं। एक हमारी और सब्सक्राइबर जी है, किरण बंसल जी है, उन्होंने मुझसे पूछा था कि आप इस डिज़ाइन को क्या हम पाँच नंबर काना में भी सेम पैटर्न रखें, तो जी बिल्कुल, आप इसे पाँच नंबर काना में देखिए, मैंने पाँच नंबर काना जी के लिए ही बनाई है। मैंने तीन नंबर काना जी के लिए भी बनाई थी ये चोली, ये सॉरी ये ड्रेस, तो उसमें मेरे सात जो है ये मेरी पत्तियाँ बनकर तैयार हुई थी। देखिए इसका जो पैटर्न है वो हमारा यहाँ पीछे से शुरू होगा। अगर हमारा जो पैटर्न जो है यहाँ से शुरू होता है इसके फर्स्ट रो से ही, तो थोड़ा सा चेंज हो जाता है, पर हमने क्या है पैटर्न को पीछे से शुरू करा है। अगर आपको इस चोली को और बड़ा बनाना है, घेरे को और बड़ा बनाना चाहते हैं, तो आप इसके दो राउंड और बड़ा बना सकते हैं। दो राउंड और बड़े बनाने के बाद जो है आपका घेरा थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा। तो इसी तरह से आप दो या तीन या चार, चार और पाँच का सेम पैटर्न रहेगा और तीन का भी आपसे पैटर्न ऐसे ही रहेगा। बस जो है हमने, हमको जो है यहाँ से जो घेरा है वहाँ से बनाने पड़ता है। अगर हम आगे से बनाएंगे तो थोड़ा सा ही पैटर्न चेंज हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम जो है अपना आज का वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आज हम जो है ये जो है ड्रेस बनाएंगे। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। देखिए इसे मैं इस दो कलर में बनाऊंगी, एक पीच कलर में और पिंक कलर में। देखिए ये मेरे पाँच नंबर काना जी की है और इसमें भी मैंने ट्वेंटी सेवन ही डबल क्रोशिए बनाए हैं। आप इसे तीन नंबर काना जी के लिए भी आप इसे सेम पैटर्न ही रखेंगे। देखिए हमने स्लिप स्टिच करते हुए और आर्म होल तक आ गए हैं।
फ्रेंड्स, अगर आपको कोई दिक्कत आती है बनाने में तो आप मुझे जो है कमेंट कर सकते हैं। कोशिश पूरी करूँगी आपके हर सवाल का जवाब देने की। देखिए, हमने तीन डबल क्रोशिया ली, सॉरी तीन चैन ली और एक और चैन ली हमने। अब देखिए हमें क्या करना है, एक चैन, एक तीन तो हमने डबल क्रोशिया की हाइट की और एक हमने चैन ली। देखिए नेक्स्ट में ही हम लोग जो है फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन लेंगे, फिर नेक्स्ट में डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन लेंगे और फिर नेक्स्ट में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए हम इस रो को इसी तरह से जो है कंप्लीट करेंगे। एक एक चैन लेंगे और नेक्स्ट नेक्स्ट चैन में हम लोग इसे बनाते हुए जाएंगे। एक चैन, फिर देखिए नेक्स्ट चैन है हमारी, हम इसमें बना रहे हैं, फिर एक चैन लेंगे, फिर नेक्स्ट में बनाएंगे। तो इस तरह से जो है हम इस राउंड को कंप्लीट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम जो अपने वर्क के लास्ट में आ गए हैं, एक चैन लेंगे और देखिए हमने यहाँ चार चैन बनाई थी ना, एक दो और तीन, तो हम थर्ड चैन में जो इसे स्लिप के साथ ज्वाइन कर देंगे। अब देखिए हमें क्या करना है, एक दो तीन और दोबारा से चार, चार चैन लेंगे। अब देखिए हमें क्या करना है, अब हम जो है इस जो हमारे हॉल बने हैं हम इसमें काम करेंगे। इस तरह से धागे को लेंगे, यहाँ एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए हमारे पास एक ये डबल क्रोशिया और एक ये डबल क्रोशिया और एक चैन लेंगे। देखिए नेक्स्ट में हम लोग एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर बीच में हम एक चैन लेंगे और दोबारा से इसी के अंदर हम लोग एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यूँ हम इसमें जो है दो बार बनाएंगे। देखिए अब हम क्या करेंगे, फिर से एक चैन लेंगे, फिर नेक्स्ट में हम लोग एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन लेंगे, फिर नेक्स्ट में हम लोग एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन लेनी है, फिर नेक्स्ट में हमारे को देखिए एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन लेनी है और दोबारा से इसमें जो हमारे को एक बार और बनाना। देखिए हमने हर तीसरी में देखिए एक दो और तीन, तीन में हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाया और बीच में जो है एक चैन लिया, या यूँ कह दीजिए एक वी स्टिच बनाया हमने एक चैन लेके। फिर हमने एक और दो, दो बार हमने जो है डबल क्रोशिया बनाया है और थर्ड चैन में जो हमने फिर से ये दो बनाए हैं, एक ही उसमें हॉल में हमने जो है दो बार बनाए हैं। एक बार आप फिर से देख लीजिए, एक चैन लेंगे, फिर देखिए नेक्स्ट में बनाया हमने एक डबल क्रोशिया, फिर एक बार चैन लेंगे, फिर हम लोग जो है नेक्स्ट में बनाया एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन लेंगे। अब देखिए हमने दो बार तो एक एक बार बनाया है डबल क्रोशिया, अब ये थर्ड है तो इसमें हम लोग दो बार बनाएँगे। और देखिए हमें किस तरह से बनाना है, हम जो है इसको टाइट बनाएँगे, थोड़ा सा हम ज़्यादा लूज़ नहीं बनाएँगे। एक बार फिर एक चैन लेनी है इनके साथ, जब हम दो बार बनाएँगे तो उनके बीच में एक बार चैन लेनी है, फिर इसमें दोबारा से जो है एक बार और डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो इसी तरह से देखिए हमारा एक दो, फिर दो बार हमने डबल क्रोशिया बनाया, फिर एक चैन ली डबल क्रोशिया, एक चैन डबल क्रोशिया, फिर एक चैन ली है, फिर एक ही चैन में जो हमने दो बार बनाए तो उसके बीच में जो है एक चैन बनी है। तो इसी तरह से जो हमारा ये राउंड कंप्लीट होता है। तो इसका ध्यान रखिएगा, आप इसे जो ये दो हम एक साथ बनाएँगे इसमें आप हाथ को थोड़ा सा टाइट ही रखें, क्योंकि नहीं तो फिर हम इसे बनाएँगे तो इसके क्या है ये कोने कोने से जो है इसके निकल जाएँगे। देखिए फ्रेंड्स, मैं अपने वर्क के जो लास्ट में आ गई हूँ। देखिए यहाँ पे हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाया और यहाँ एक बार डबल क्रोशिया बनाया। देखिए हमने एक चैन ली है, यहाँ भी हमारे पास एक डबल, तो हम हर थर्ड चैन में जो दो बार बना रहे हैं, एक बार फिर एक चैन और फिर एक बार और डबल क्रोशिया यहीं पे बनाएँगे। और एक चैन लेके जो थर्ड एक दो तीन थर्ड चैन में जो हमें स्लिप स्टिच के साथ इसे जो है ज्वाइन कर देंगे इस तरह से। अब हम यहीं पे दोबारा से एक दो तीन चार इस तरह से बनाएँगे। अब दोबारा से हम लोग जो है सेम जगह पे, सॉरी नेक्स्ट चैन में होल में फिर एक चैन, फिर एक चैन। अब हमने जो है हर फोर्थ में बनाना है। देखिए एक दो एक, देखिए एक दो तीन, ये देखिए हमारे पास दो आ गए फिर से, जो हमने एक ही चैन में हमने दो बनाए थे। अब उस पर हम दो पे दो ही बनाएँगे। इसको थोड़ा सा टाइट सा ही रखेंगे, नहीं तो इसके जो है कोना सा ही हमारा निकल जाएगा। देखिए एक चैन लेंगे बीच में और फिर दोबारा से इसी सेम जगह पे हम लोग दोबारा से एक बार और डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो देखिए वी जो हमारे दो है, इसके ऊपर हमने दो ही बनाए हैं। फिर चैन लेंगे, फिर नेक्स्ट में बनाएँगे, फिर एक चैन लेंगे, फिर नेक्स्ट में एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन लेंगे, फिर नेक्स्ट में एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन लेंगे। अब देखिए हमारे पास यहाँ दो आ गए हैं, तो दो के ऊपर हम दो ही बनाएँगे। एक बार बनाया, फिर एक चैन ली, फिर एक दोबारा से इसी में एक बार और डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें इसी तरह से जो अपने वर्क को करते हुए जाना, इस तरह से जो है राउंड हम बड़ा करते हुए जाएँगे। हम जो दो आएँगे उसके ऊपर हम दो ही बनाएँगे। देखिए यहाँ पे हमने एक और दो, दो के बाद जो है हमने ऊपर, सॉरी दो के बाद जो है हमने यहाँ पे दो बनाए थे, फिर ये हमने तीन के बाद बनाए हैं और उसके ऊपर हम चार पाँच इस तरह से जो दो के ऊपर दो है उसे हम दो के ऊपर दो ही बनाएँगे। बस इंक्रीज जो हम ये करेंगे वो यहाँ करेंगे। एक जैसे यहाँ दो थे, अब यहाँ पे तीन हो गए, फिर चार, फिर पाँच, इस तरह से जो हम इस राउंड को जो है बड़ा करेंगे अपने।
एक बार फिर से समझ लीजिए। एक चैन लेंगे, एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, फिर एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, फिर एक डबल क्रोशिया। देखिए अब हमने तीन बनाई हैं, एक दो तीन। अभी फोर्थ में जो है हम लोग दो बनाएंगे क्योंकि हमारे पास यहाँ दो आए हैं। तो एक चैन हमने ले ली, एक चैन, सॉरी एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन ली, फिर दोबारा से इसी में हमने जो है एक और बार बनाया। तो इसी तरह से जो मैं इस राउंड को थोड़ा सा जितना राउंड आप बनाना चाहिए आप उतना बड़ा इसे बना लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो है पैटर्न कुछ इस तरह से जो बन के जो है हमारा तैयार होगा। देखिए हमने क्या करा है, देखिए यहाँ हमने जो है देखिए एक और दो, देखिए हमारे पास ये इस तरह से जो है कली बन रही है। देखिए यहाँ पे हमने पहले एक और दो, दो के बाद हमने थर्ड चैन में जो है इसको दो बार बनाया है। फिर यहाँ देखिए एक दो तीन, फिर हमने तीन के बाद बनाए हैं एक दो तीन चार, फिर चार के बाद है एक दो तीन चार पाँच, ये हमारा पांचवा राउंड है। और ये एक, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, फिर आठ के बाद हमने नाइन पे बनाया है। तो इस तरह से जो हमने अपने घेरे को बना लिया है। तो अब यहाँ पे जो हम अपने धागे को कट कर देंगे। यहाँ हम स्लिप स्टिच के साथ इसे जो है ज्वाइन कर देंगे। तो अब हम इसमें अपना नेक्स्ट कलर शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो है मैंने अपना कलर जोड़ दिया है। यहाँ पे देखिए हमने एक चैन सिंगल क्रोशिया बनाया है, फिर हम एक होल छोड़ के फिर नेक्स्ट में हम लोग जो है एक दो दस बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। देखिए दस है, एक छोड़ के हम होल, फिर नेक्स्ट में जो हम लोग सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर देखिए हम एक फिर से छोड़ेंगे, फिर नेक्स्ट में हम लोग जो है दस बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। देखिए इसमें दस बार डबल क्रोशिया बनाया है। फिर ये देखिए साथ में जो ये होल है इसके साथ वाला, इसे हम स्किप कर देंगे और नेक्स्ट होल में जो है हम लोग सिंगल क्रोशिया के साथ इसे ज्वाइन कर देंगे। तो हमारा जो पैटर्न है कुछ इस तरह से बनेगा। एक बार और देख लीजिए। देखिए अब हम ये जो हमने वी बनाया था, एक ये होल हम छोड़ेंगे। अब इस नेक्स्ट में हम लोग दस बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसमें इसे दस बार बनाती हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें दस बार बना दिया है डबल क्रोशिया। अब देखिए हम ये नेक्स्ट वाला होल जो हम इसे स्किप करेंगे और उससे नेक्स्ट में जो हम इसे सिंगल क्रोशिया के साथ ज्वाइन करेंगे। फिर ये एक छोड़ देंगे, फिर नेक्स्ट में हम लोग दस बार बनाएंगे। तो इसी तरह से जो मैं इस राउंड को कंप्लीट करती हूँ। देखिए हमारा वर्क जो है कुछ इस तरह से बनके जो है तैयार होएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो अपना वर्क जो है कंप्लीट कर दिया है। देखिए हमारा जो है डिज़ाइन कुछ इस तरह से जो बनके तैयार हुआ है। अभी एक बार आप इसे फ्लैट आराम से दबा दीजिए। अब देखिए हम जो है अपने इस डिज़ाइन के लिए जो है अब इसकी डोरी बनाएंगे। तो चलिए इसे भी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं जो है पचास चैन बनाऊंगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। तो चलिए मैं इसे बनाती हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, एक, दो, तीन, तीन को स्किप करके फोर में जो है हम लोग अपना डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसके लिए जो है मैंने पचास चैन इस्तेमाल करी है और इसमें हम लोग जो है दस बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक ही चैन के देखिए ये होल सा है छोटा सा, देखिए इसी में जो हम लोग जो है दस बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। अब इसे हम इसमें ज्वाइन कर देंगे। अब देखिए हमें क्या करना है। अब हम जो है क्रोशे की हुक से, देखिए ये हमारे पास क्रोशिया है, इस तरह से जो हम एक हर उसमें से उठाते हुए, देखिए इस तरह से, देखिए एक दो, आप चाहे तो एक एक भी स्किप कर सकते हैं। देखिए इसमें मैंने एक को स्किप किया है, हर दूसरे उसमें जो है मैं इसे पिरोती हूँ। देखिए इस तरह से क्रोशे की हुक की सहायता से, आप चाहे तो इसमें सुई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें बहुत जल्दी हो जाता है। तो इसी तरह से जो है मैं इसको कंप्लीट करती हूँ एक बार। तो इसी तरह से जो है मैं इसमें ये डोरी को बांधेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है इसमें जो है इस डोरी को पिरो दिया है। अब देखिए हम इस साइड भी यहाँ से जो है हम अपना धागा कट कर लेंगे। तो इसी तरह से जो है मैं यहाँ पे भी ये डोरी बना लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है अपनी ये ड्रेस कंप्लीट कर ली है। देखिए फ्रेंड्स, सिंपल डिज़ाइन है, फिर भी कितना खिल के जो है डिज़ाइन आया है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है इसके देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ राउंड बनाए हैं और नाइन्थ में जो है मैंने इसको ऊपर लास्ट की फिनिशिंग दी है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन और ये ड्रेस किस तरह से लगी है। फ्रेंड्स, मैं जब भी पाँच नंबर कान्हा जी के लिए बनाती हूँ तो मैं लास्ट में जो है सताईस ही डबल क्रोशिया रखती हूँ। इस थोड़ा सा ज़्यादा डबल क्रोशिया रखने का मेन प्रोसेस ये है कि भी क्योंकि ये धागों का काम है, अगर एक भी धागा टूटा तो पूरी ड्रेस जो है ख़राब हो जाती है। इसलिए मैं जो इसका बैक में जो है मैं जो आगे से जो है एक दो फंदे ज़्यादा ही रखती हूँ। Thank you for watching.